आपको हमारी राम राम मुए आज ग्वाली और चंबल में आई के बड़ी खुशी भाई मैं पहले भी पितामरा मैया के दर्शन को आई हती मुए दादी इंद्राजी आपके क्षेत्र में आई हती उनने मुए रानी लक्ष्मी भाई की कहानी खूब सुनाई हती मैं बच्पन में तुम्हां एक शेत्र की वीरता और साहस की कहानिया पतो हो पतो है इते एक दूर दूर से आई मेरी बहनन और भाईया आप सब लोग उनका बरनेवाद देखें मैं यहां ग्वायर आ रही थी तो मेरे साथियों ने कई साथियों ने मुझे मुझे मुद्दे भेजे कि कौन कौन से मुद्दे है जो बालियर में मध्यप्रदेश में महत्वपूर्ण है और मुझे भाषन में क्या क्या कहना चाहिए जब मैं उन मुद्दों को पढ़ रही थी उन सुझाओं को पढ़ रही थी तो मुझे लगा कि जादा तर नकारात्मक बाते थी और मेरे मन में ये बात आई कि क्या हमारी राजनीती आज सिर्फ आरोप और प्रत्यारोप में फस गई है क्या इससे आगे भी कोई राजनीती हो सकती है इससे बढ़तर भी हम कुछ ऐसी बाते कर सकते हैं जो जन्ता की मतलब की बाते हों कि देखिए भारतिय राजनीती की नीव कि स्वतंत्रता के अंदोलन से मेडली थी कि स्वतंत्रता का जो हमारा अंदोलन था उसे सत्य ग्राय का नाम दिया गया था तो सत्य की लड़ाई थी तो हमारी पूरी राजनीती की जो नीव है वो उसी लड़ाई में है तब ही डली तो हमारी परंपरा रही है हमारे देश की कि कि हम नेताओं में सभ्यता सरलता सादगी और सच्चाई ढूनते हैं हम चाहते हैं कि ऐसे नेता हों जिनमें ये स्वभाव हों और इसी के वड़ाद पर परसंट होंगे लिए हमारी राजनीती जो नेती प्रांच परिदूनिया बदल रही हैं आरोप प्रत्यारोप एक दूसरे की बुराई हम मंच पे आते हैं आपको गिनवा देते हैं कि इनके क्या गुण है और अवगुण है वो हमारे गिनवा देते हैं और मुझे अक्सर लगता है कि इस बीच जो जन्ता के असलिम होते हैं को डूब जाते हैं आजकल शोहरत बड़े बड़े बिजनस वालों को देश की संपत्ती सोपने की राजनीती एहंकार